क्या हुआ जब आयोध्या में प्रकट हुआ साक्षात पुष्पक्विमान जब राम मंदिर में काम कर है मस्दूरों ने यह नजारा देखा तो सभी के पैरों के तले जमीन छेजग गई जैसे कृष्णा दोस्तों आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल सनातनी फैक्ट्स में 22 जन्वरी 2024 को राम लला आयोध्या के नए भव्य मंदिर में विराजमान होंगे इस शुब कारेक्रम के लिए पूरे देश में निमंत्रण बाटा जा रहा है शहर में घर के बच्चों से लेकर बड़ों तक सभी सही योग कर रहे हैं यहां तक की महिलाई भी घर घर अक्षत और भगवान शीराम की फोटों वित्रण कर रहे हैं आयोध्या में मंदिर के निर्मार भव्य प्राण प्रतिष्ठा का कारे तेजी से हो रहा है इस कारक्रम को भव्य बनाने के लिए कोई कसर नहीं छोड़ी जा रही इस बीच मंदिर का निर्मार तेजी से हो रहा है लगभग 80% कारे संपन हो चुका है सतर खंबों पर मजदूरों के होश उड़ गए जब रात्री की समय सब मजदूर अपना काम खत्म कर तंबू में सो रहे थे उसी समय अचानक से उन्हें वहां कुछ हलचल महसूस हुई जब सुरेश नाम के मजदूर उन्हें तंबू से बाहर जांकर देखा तो उन्हें राम मंदिर के परिसर पर कुछ अजीब सी पीली चमकती हुई चीज दिखाई दिये उन्होंने अपने साथियों को जगाना चाहा पर कोई भी उसके साथ नहीं आया तब हिम्मत करकर शुरेश जब राम मंदिर परिसर में पहुँचे तो वहां का नजारा चौका देने वाला था क्योंकि उन्हें वहां पर एक दिव चमतकारिक विमान दिखाई दिया जिसका आकार मोर की समान था जो दिखने में काफी सुन्दर और तेज से परिपोर्ण था जो राम मंदिर परिसर के पिछले छेदर में उतर रह लेकिन उस्विमान को कंट्रूल कौन कर रहा था यह समझ नहीं आ रहा था क्योंकि उस्विमान में इतना तेज था कि सामाने आखों से देखना असंभव था लेकिन समझ में कुछ ऐसा आ रहा था मानुस्वयम साक्षाद भगवान राम शाक्षाद पुश्पक विमान में स आयुध्या पधारे हुए हो शुरेश ने जब यह चमतकर आँखों से देखा कि अचानक से वह बहोश हो गया क्योंकि उसका तेज इतना तेज था कि वह उसे सहन नहीं कर पाया सुरेश जब उठा तो खुद को उसी स्थान पर पाया उसने देखा कि उसके सभी साथी मंदिर निर्मार कारी के लिए पूरा करने के लिए जा रहे थे उसने सभी को रोक कर रातरी के बारे में बताया लेकिन सभी उसका मजाक उड़ा रहे थे लेकिन शुरेश समझ गया चुका था कि प्रभु श्री राम अयोध्या में आ चुके हैं और श्री राम अयोध्या आ चुके हैं इस बात को समझ कर वह अतनी तही प्रसंड था आपको क्या लगता है आप कमेंट करें दोस्तों देश के अलग-अलग कोने में अलग-अलग आकरिती के विमान दिखाई दिये हैं नेचिन का संबंध कई बार एलियन के साथ चोड़ कर देखा जाता है और पुश्पक विमान क्या है? रामायर के अनुसार रावर की पास कई लड़ा को विमान थे पुश्पक विमान के निर्माता विश्व कर्मा थे कुश लोगों के अनुसार पुश्पक विमान के निर्माता ब्रह्मा थे ब्रह्मा ने यह विमान कुबेर को भेट किया था कुबेर से रावर ने छीन लिया रामाड में वर्नित के रावर पंचवटी से माता सीता का हरड करके पश्पक विमान से लंका लेकर आया था रावर की मृत्ति के बाद विभीशन इसका अधिपती बना और उसने फिर से इसे कुबेर को दे दिया कुबेर ने इसे राम को पहार में दे दिया राम लंका विजय के बाद आयोध्या इसी विमान से पहुँचे थे सुरेश के कथन के इनुसार 10 जनवरी 2014 को रात्री के समय राम मंदिर के परिसर में श्री राम माता सीता और लक्षमर पुश्पक विमान से आयोध्या पधारे थे आपको क्या लगता है कमेंट करें और वीडियो को जादा से जादा शेयर करें और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो के लाइक करें और सब्सक्राइब करें और कमेंट में जैश्री राम जरूर लिखें